तिमाही नतीजों ने दिया निवेशकों को जोर का झटका, शेयर बेचने की मची भगदड़, सात परसेंट लुढ़का दाम। शेयर बाजार में शारदा क्रॉपकेम के शेयर तीन महीने के लो लेवल पर आज पहुंच गए हैं। कंपनी के शेयर मंगलवार को सात प्रतिशत से अधिक टूट गए। कंपनी के शेयरों में गिरावट की वजह जून तिमाही नतीजों को माना जा रहा है। अप्रैल से जून 2023 के दौरान कंपनी का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा है। यही वजह है कि शारदा क्रॉप केम के शेयरों की कीमतों में गिरावट आई है। कमजोर तिमाही नतीजों ने किया निवेशकों को परेशान। अप्रैल से जून तिमाही के दौरान कंपनी को नवासी करोड़ रुपए का घाटा हुआ है, जबकि एक साल पहले इसी तिमाही में शारदा क्रॉपकेम को 23 करोड़ रुपए का फायदा हुआ था। सालाना आधार पर देखें तो कंपनी का रेवेन्यू बाईस दशमलव सात प्रतिशत की गिरावट के बाद 638 करोड़ रुपए रहा है। कंपनी ने बताया है कि यूरोप और North American free trade region में सेल्स कम रहा है। शारदा क्रॉप के कहना है कि यूरोप में खराब मौसम और महंगाई की वजह से सेल्स पर बुरा असर पड़ा है। शारदा क्रॉपकेम के निवेशकों के लिए पिछला एक साल अच्छा नहीं रहा है। इस दौरान कंपनी के शेयर 20 प्रतिशत से अधिक टूट गए हैं। वहीं छह महीने पहले दाव लगाने वाले निवेशकों को अब तक होल्ड करने पर ग्यारह दशमलव दो सात प्रतिशत तक नुकसान हो चुका है। बता दें, कंपनी का बावन वीक हाई सात सौ तीन दशमलव पाँच पाँच रुपये और बावन वीक लो तीन सौ अड़सठ दशमलव पाँच पाँच रुपये है।